आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Whatsapp Notification Problem कैसे ठीक करें। तो अगर आपके फ़ोन में व्हाट्सएप पर नोटिफिकेशन नहीं आता है, जैसा कि देख सकते हैं, अगर हमारे व्हाट्सएप पर कोई मैसेज आता है तो उसका नोटिफिकेशन नहीं आ रहा है कुछ इस तरीके से। और जब हम व्हाट्सएप ओपन कर रहे हैं तब हमें पता चलता है कि कोई मैसेज आया है। तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करें जिससे कि आपका नोटिफिकेशन आने लगे और आपको पता लग जाए कि व्हाट्सएप पर आपका कोई मैसेज आया है। तो इसके लिए आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करिए। सेटिंग्स ओपन करने के बाद नीचे स्क्रॉल करिए, नीचे आकर आएगा ऐप्स, इस पर आप क्लिक करिए। उसके बाद ऊपर मैनेज ऐप्स आएगा, इस पर क्लिक करिए। और ये मैनेज ऐप्स आपके फ़ोन में ऐप मैनेजर या फिर ऐप मैनेजमेंट नाम से हो सकता है। तो इसे ओपन करके देख सकते हैं, आपके फ़ोन के सारे ऐप आ चुके हैं। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करिए, नीचे आकर यहाँ पर व्हाट्सअप आएगा। तो अब उसके बाद व्हाट्सअप पर आप क्लिक करिए। तो देख सकते हैं यहाँ पर आ रहा है व्हाट्सअप, तो इस पर क्लिक करिए। व्हाट्सअप पर क्लिक करने के बाद ऐसा पेज आपके सामने आएगा। यहाँ पे आने का दूसरा तरीका है, व्हाट्सअप के आइकन पे एक से दो सेकंड क्लिक करके रखिए, यानी कि लॉन्ग प्रेस करिए। उसके बाद आएगा ऐप इन्फो, तो ऐप इन्फो पे क्लिक करिए और ऐप इन्फो पे क्लिक करके आप यहाँ पे आ सकते हैं। अब यहाँ पर आने के बाद नीचे स्क्रॉल करिए, नीचे आकर आएगा नोटिफिकेशन, तो नोटिफिकेशन पर आप क्लिक करिए और क्लिक करने के बाद ऊपर आएगा शो नोटिफिकेशन या फिर अलाउ नोटिफिकेशन। अगर आपका ये चालू नहीं है तो इसके सामने इस पर क्लिक करिए और इसे ऑन करिए। इसे ऑन करने के बाद ये जो नीचे ऑप्शन आ रहे हैं, इन सारे ऑप्शन को चालू करिए। यहाँ से इन सारे ऑप्शन को चालू करने के बाद नीचे स्क्रॉल करिए, चैट्स आएगा, यहाँ से शो नोटिफिकेशन चालू नहीं है तो इसे चालू करिए। उसके बाद ग्रुप नोटिफिकेशन आएगा, इस पर क्लिक करिए। यहाँ से अगर ये चालू नहीं है तो इसे चालू करिए। बैक आइए, मैसेज नोटिफिकेशन पे क्लिक करिए, इसे चालू करिए।
और उसके बाद फिर से बैक आइए और नीचे स्क्रॉल करिए। सबसे नीचे additional settings in the app आएगा, इस पर क्लिक करिए। ऊपर राइट साइड में तीन डॉट आएगा, इस पर क्लिक करिए। रीसेट नोटिफिकेशन सेटिंग्स आएगा, इस पर क्लिक करिए। इस पर क्लिक करने के बाद नीचे रीसेट आएगा, इस पर क्लिक करिए। अब यहाँ पर आप चेक करिए, आपकी प्रॉब्लम ठीक हो चुकी है। तो जैसे कि हम मैसेज कर रहे हैं अपने दूसरे फ़ोन से, तो देख सकते हैं अब नोटिफिकेशन आ रहा है। तो इस तरीके से Whatsapp Notification Problem को ठीक करें। वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।